नमस्कार, मैं आशीष कुमार श्रृंगी, चित्रकला विभाग, राजकीय महाविद्यालय बूंदी। डियर स्टूडेंट्स, पिछले वीडियोस में, प्रैक्टिकल क्लासेस में हमारे जो दो पेपर हैं, एक portrait painting का और एक रेंडरिंग का, हम दोनों ही पेपर्स को लगातार पढ़ते आ रहे हैं वीडियोस के थ्रू। मैं आपको रेंडरिंग के भी काफ़ी वीडियोस डाल चुका हूँ, portrait भी मैं आपको डाल चुका हूँ काफ़ी सारे। आप लोगों से एक ही निवेदन है कि आप लगातार इसको प्रैक्टिस करें। मैं आपको यहाँ से बता रहा हूँ वीडियोस के थ्रू, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आप उसमें कुछ रिजल्ट हासिल नहीं कर पाएंगे। आज मैं फिर एक आपके लिए portrait की क्लास ले रहा हूं इस वीडियो के थ्रू। Portrait में जो हम है आज एक फीमेल फिगर बनाएंगे, यंग लड़की का। पिछले वीडियोस में मैंने आपको मेल फिगर बनाना दिखाया था और फ्रंट वीडियो, फ्रंट फेस में आपको दिखा रहा था अभी तक। तो आज हम जो है वो एक प्रोफाइल पिक्चर, थोड़ी सी एक स्लाइटली प्रोफाइल पिक्चर हम लेंगे। मैंने आपसे कहा था कि जब हम किसी portrait को बनाते हैं तो फ्रंट फेस में हम दोनों तरफ यानी उसके दोनों साइड पे बराबर बराबर दूरी रखते हैं या बराबर बराबर स्पेस छोड़ते हैं। लेकिन आज हम ये देखेंगे कि थोड़ा प्रोफाइल अगर पिक्चर है तो उस प्रोफाइल पिक्चर में हम जिस तरफ मॉडल का फेस है उस तरफ हम ज्यादा जगह छोड़ेंगे और लेफ्ट साइड पर यानी जिस तरफ उसका बैक साइड है उस तरफ कम जगह छोड़ेंगे। ये आपको भी हमेशा ध्यान रखना है। तो अब मैं एक बार पहले फिर मैं आपको बता रहा हूं कि बिल्कुल ज्योमेट्रिकल फॉर्म से शुरू करना है। हमारा फेस जो है वो इस तरफ देख रहा है तो हम अपने इस फेस को बनाने के लिए राइट साइड पर ज्यादा जगह रखेंगे। तो let's begin. बहुत बेसिक फॉर्म में हम लेंगे फेस को। ये देखिए, ये हेयर लाइन हमने ली है। हेयर लाइन से नीचे हम ये स्पेस लेंगे उनकी आईब्रो के लिए। आईब्रो से नीचे आईज आएंगी, आईज से नीचे नोज आ गया आपका, नोज और ये लिप्स, लिप लाइन, नीचे वाला लिप और ये चिन। ये हमने एक बेसिक लाइनिंग की है फेस के लिए। अब हम यहां से शुरू करते हैं।
ये देखिए, लाइन जो फेस की है वो हम इस तरह से ले रहे हैं। ये बालों का इम्प्रेशन हमने लिया है, यहाँ से हेयर लाइन निकली है और वही जो बात पिछले उसमें देखी थी हमने, यहाँ पे कान हम जो लेंगे वो आईज और आईब्रो के आसपास से लेंगे और कान जो है वो आएगा लगभग नोज तक। चूंकि मॉडल का चेहरा थोड़ा सा ऊपर देखते हुए तो ये कान जो है वो थोड़ा नीचे तक आ रहा है इनका। जी। portrait जिसका मैं मॉडल बना, जिस मॉडल का portrait में बना रहा हूं उसका फोटो मैं आपको पोस्ट कर दूंगा इस पे साथ ही, मॉडल के साथ ही, ताकि आपको, ताकि आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से ये दिख रहा है मॉडल। ये कान की लाइन ये है, इसके पीछे से बाल आ रहे हैं, कुछ बाल इनके ये आ गए हैं यहाँ पर, ये आए है इसकी लाइन। ये देखिए, ये हमने एक फेस की आउटलाइन बना दी है। इस फेस की आउटलाइन बनने के बाद में आपको जो करना है वो है इसके फिगर्स को बनाना। तो यहां तक ये बेसिक जो ड्राइंग है ये जब तक आपकी परफेक्ट नहीं होगी तब तक आपको फिगर स्टार्ट नहीं करना है, उसकी डिटेल्स स्टार्ट नहीं करनी है। कान को लें तो कान अब यहाँ पर चूँकि नोज़ साइड का है इसलिए हम एक लाइन डाल सकते हैं, दोनों लाइन फिर भी हमको नहीं डालनी है। बहुत सिंपल तरीके से आपको नोज बनानी है। लिप लाइन जो है वो आपकी आ जाएगी। अब इसमें जो खास बात है वो है कि इस तरफ का जो पोर्शन है वो आपका हमेशा छोटा रहेगा, क्योंकि जिस तरफ मॉडल देख रहा है उस तरफ का आपका पोर्शन छोटा ही बनना है।
ये वाला जो हिस्सा है ये आपका पूरा शेड से क्लियर होगा। बहुत पेशेंस का काम है, अब जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करें, जल्दबाजी में चीज खराब होती है। शेड को बहुत ध्यान से आप लगाएँ। ये पूरा हिस्सा जो है वो छाया आ रही है इसकी। तो ये एक बेसिकली आपको ये ड्राइंग करनी है शुरू शुरू में, जिससे आप बाद में कलर में कन्वर्ट करेंगे।
तो इस तरह से आपको ये ड्राइंग शुरू करनी है और तो आप जितना करेंगे उतना ज़्यादा आपको प्रैक्टिस होती जाएगी। तो ये प्रैक्टिस आप सबसे पहले शुरू कीजिए ताकि आप उसको सही से ड्राइंग कर पाएँ, ताकि उस कलर का भी सही आइडिया आपको हो पाएगा कि कहाँ पे कौन सा डार्क और लाइट स्पेस है। तो आज के वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगले वीडियोस में मैं आपको कुछ रेंडरिंग बना के पोस्ट करूँगा, तो रेंडरिंग को भी आप पैरेलल बनाते रहें, अदरवाइज़ फिर लास्ट में काम भी ज़्यादा होगा और जल्दबाजी में काम खराब बनेगा। तो उम्मीद है कि आप मुझे जल्दी ही कुछ वीडियोस डालेंगे रेंडरिंग की भी और portrait की भी। आप लोग कलर से भी स्टार्ट कीजिए, अगले कुछ वीडियोस के बाद मैं आपको कलर करना स्टार्ट करूंगा। तो कलर में आप लोग ऑयल कलर से आपको करना है portrait. तो ये काम आप करके मुझे जितना जल्दी पोस्ट करेंगे मैं उतना ही जल्दी आपको कलर करना स्टार्ट करूंगा। Thank you so much, thank you.